मेरे प्यारे साथियों, आपने एआई से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस YouTube पर देखी कि क्या एआई जो ऑडियो है, जो वॉइस ओवर है, वो मोनेटाइज होता है या नहीं, या फिर आपके कई बार ये भी सवाल होते हैं कि क्या ग्राफिक्स में अगर हम एआई का यूज़ करें, यानी कि वीडियो बनाने के लिए एआई का, एआई से जनरेट करके हम वीडियोस अगर क्रिएट करते हैं तो क्या वो मोनेटाइज होती है नहीं। बहुत सारे एआई से रिलेटेड क्वेश्चंस है जो आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत अच्छे से बताऊंगा कि क्यों मोनेटाइज नहीं होता एआई ऑडियो और वीडियो, साथ ही साथ कैसे हम लोग स्मार्टली उसको मोनेटाइज करा सकते हैं अपने चैनल को एआई का यूज़ करके, वो भी आज हम इसमें आ, समझेंगे। तो बेसिकली दो चीज़ों पर हम लोग बात करेंगे। पहला कि कैसे हम लोग कम समय में एक अच्छा कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं कम टाइम लगाकर। दूसरा ये कि एआई का यूज़ करके कैसे हम कंटेंट क्रिएट करें, उस चैनल को कैसे मोनेटाइज कराएं। इस पर बेसिकली मेरे प्यारे साथियों, आ, मैंने हमेशा से ये कोशिश की है कि कोई भी इंफॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ वो हंड्रेड परसेंट सही इन्फॉर्मेशन हो, शत प्रतिशत वो सही इन्फॉर्मेशन आप तक जाए। आ, सिर्फ ऐसा नहीं है कि व्यूज़ के लिए मैं कुछ भी यहाँ पर आके बोलता हूँ, मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ आप सभी को आ, जो भी बताता हूँ वो बहुत जिम्मेदारी के साथ बताता हूँ। तो आज भी एआई से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूँ वो भी उसी जिम्मेदारी के साथ आप सभी के समक्ष रखने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। आप सभी को मेरा प्रेमपूर्वक नमस्कार। आइए शुरू करते हैं ये वीडियो। तो मेरे प्यारे साथियों, हम लोग बात करेंगे कैसे हम लोग अपना पहला एक करोड़ का जो रेवेन्यू है वो अचीव करेंगे। उस पर हमारी आज ये आठवीं क्लास है, जहां पर हम लोग कुछ एआई से रिलेटेड बात करेंगे और मैं बात करूंगा कुछ इंफॉर्मेशनल चैनल्स की जहां पर हम लोग कम समय में अच्छा कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं। यानी कि बहुत सारी चीज़ें आपको करने की ज़रूरत नहीं है, दूसरे के चैनल से कैसे हम लोग वो कंटेंट पिक कर सकते हैं, वीडियो पिक कर सकते हैं और अपना एक नया कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं। आइए सबसे पहले आपको बताता हूं कि जो कंटेंट है, जो टॉपिक है वो कैसे होता है। तो मेरे प्यारे साथियों, इससे पहले कि हम आगे चलें, अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए आगे चलते हैं। तो जो इंफॉर्मेशनल बेस्ड कंटेंट होते हैं वो कैसे होते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे कि ये एक largest and most powerful dogs in the world, यानी कुत्तों पर लेकर एक ये वीडियो बनाई हुई, जहाँ पर यहाँ पर वॉइस ओवर आर्टिस्ट या फिर जिसने कंटेंट क्रिएट किया वो बताना चाहते हैं कि किस कितने प्रकार के यहाँ पर जो ब्रीड्स हैं डॉग्स की वो होती हैं और उनको सीरीज़ में यहाँ पर लगाया गया। जो व्यूज़ है वो 1.5 मिलियन व्यूज़ है और रेवेन्यू भी अच्छा है। तो इस तरह की वीडियोस में हम लोग एआई का यूज़ कर सकते हैं। प्यारे साथियों, एआई को YouTube का क्या मतलब है? YouTube का मतलब है कि आपकी जो क्रिएटिविटी है वो आप अपनी ऑडियंस को दिखाइए, ओरिजिनलिटी आपके पास होनी चाहिए। YouTube सिर्फ ये कहता है कि देखिए आपका कंटेंट होना चाहिए, यानी कि अगर आप एआई का यूज़ करना चाहते हैं और आपने सिर्फ आ, किसी भी वेबसाइट पे जाके वहाँ से आपने स्क्रिप्ट डाली और वॉइस ओवर वहाँ से लेकर आपने वीडियो बनाई, तो उसमें कुछ आपने क्रिएटिव नहीं किया, आपने कुछ भी नहीं किया उसमें, ना ही आपका वॉइस ओवर है, ना ही आपने वहाँ पे किसी प्रकार के ग्राफिक्स का इस्तेमाल किया है, आपकी क्रिएटिविटी वहाँ पर नहीं आई, तो YouTube उसको मोनेटाइज नहीं कराता। लेकिन मान लीजिए ये कंटेंट है और मुझे इसको मोनेटाइज कराना है, तो मैं क्या करूँगा, आप बड़ा ज़रा ध्यान से सुनिएगा। कभी आपने न्यूज़ देखा होगा, न्यूज़ में क्या होता था, एंकर सामने आता था और वो कुछ इन्फॉर्मेशन आपको देता था। यानी कि जैसे फ़र्ज़ कीजिए कि मैं एंकर हूँ और मैंने कुछ इन्फॉर्मेशन आपको दी, यहाँ पर मैं आपको समझाना चाहता हूँ, देखिए तो मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर आप देखेंगे कि न्यूज़ चैनल्स पे क्या हुआ करता था कि एक वीडियो हुआ करती थी, है ना, कोई भी जैसे कोई भी क्राइम शो ला रहा है या कुछ ला रहा है, तो वहाँ पर क्या होता था, यहाँ पर एंकर कुछ फेस के साथ यहाँ पर आपको बताता था। उसके बाद यहाँ पर ज़्यादातर, मतलब ज़्यादातर जो टाइम फ्रेम होता था वहाँ पर एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट हुआ करता था, वो आपको स्टोरी बताता था। और फिर इसके बाद यहाँ पर फिर वापस एंकर आ जाता था, फिर एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट आपको कहानी बताता था। तो ये जो स्पेस है ना, यहाँ पर हम लोग यहाँ पर एआई का यूज़ कर सकते हैं, यानी कि एआई जो वॉइस है आप उसका यूज़ जो कर सकते हैं वो यहाँ इस जगह कर सकते हैं, यहाँ पर नहीं कर सकते। यहाँ पर इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि फिर वो पूरा ही एआई हो जाएगा और उसको YouTube monetize नहीं करेगा। यहाँ पर अगर आप फेस के साथ आते हैं और कुछ अपनी भाषा में, अपनी आवाज़ में ऑडियंस तक कुछ मैसेज पहुँचाते हैं, उसके बाद जो आपकी स्टोरी शुरू होती है वो एआई आपके लिए करता है। फिर आप वापस यहाँ पर आ जाते हैं और फिर आप, आप यहाँ पर एआई वॉइस का यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से अगर आप करते हैं तो आपका चैनल 100% मोनेटाइज होगा, क्योंकि YouTube देखेगा कि आप यहाँ पर काम कर रहे हैं, आपने एक थीम डिसाइड किया है, आप उस पर काम करते हुए जा रहे हैं। देखिए मेरे प्यारे साथियों, आपको बताना चाहता हूँ कि जीवन में आप कहीं भी जाएंगे, किसी भी तरह अगर आप शॉर्टकट ढूंढेंगे आगे बढ़ने के लिए, तो यकीन मानिए आप कामयाब नहीं हो पाएंगे। और मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी हैं जहां पर ये बताया जाता है कि एआई आप यूज़ कीजिए, आपका चैनल मोनेटाइज होगा। देखिए इंडिया में, भारत में नियम अलग है, यूएस में अलग है, अलग-अलग जगह पर अलग-अलग चीज़ें हैं, तो हम इसको कंफ्यूज नहीं करेंगे, है ना। मैं जो अभी तक जो चीज़ें हैं वो आपको बता रहा हूँ। अभी एआई वॉइस मोनेटाइज नहीं होगा। हाँ, अगर आप ऐसे करते हैं जैसे मैंने चीज़ें बताई तो 100% आपका चैनल मोनेटाइज होगा। करते कैसे हैं, यहाँ पर आप देखेंगे कि एक वेबसाइट है इलेवन लैब्स, यहाँ पर आपको आना है और साइन अप कर लेना है। साइन अप करने के बाद आपको कुछ वर्ड्स यहाँ पर फ्री मिल जाएंगे। उसके बाद भी जो प्राइसिंग है वो बहुत कम है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। वॉइस ओवर आर्टिस्ट जो चार्ज करता है उससे बहुत ही कम है। यहाँ पर क्या करना है आपको, आपने जो आपकी स्क्रिप्ट है, हम मान लेते हैं कि हमने यही वीडियो बनाई है, है ना, डॉग्स को लेकर एक हमने वीडियो बनाई, तो पहले तो मैं इसकी स्क्रिप्ट ढूंढूंगा, जो आपको पता है या तो आप चैट जीपीटी को बोल कर ले सकते हैं, या फिर आप ये जो सेम वीडियो है, मैं आपको क्या बताने वाला हूँ, जब वीडियो शुरू हुई तो मैंने आपको बताया कि देखिए अपना जो कंटेंट है उसको कम समय में हमें बनाना है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, जो इस तरह के चैनल होते हैं, जैसे मैंने पिछली वीडियोस में भी आपको बताया कि एम एस टी वी की आप कोई भी वीडियो यूज़ कर सकते हैं हंड्रेड परसेंट। पर आपको क्या करना है, आपको आपकी आवाज़ वहाँ पर होनी चाहिए, या फिर जैसा मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया, शुरू में आप आए, आपने कुछ कुत्तों के बारे में आपने यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी, जो इंट्रोडक्शन होता है, यानी तीन चार लाइनें आपने फेस के साथ आपने रिकॉर्ड की, उसके बाद से आपने ए आई वॉइस का यूज़ किया, है ना। जैसे यहाँ पर जो स्क्रिप्ट है, इस वीडियो में जो भी बोला जा रहा है आप उसको कॉपी कर सकते हैं। बहरहाल मैं गूगल से ले लेता हूँ। अब यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आ गया कि भारत में कुत्तों की टॉप पंद्रह नस्ल, तो यहाँ पर हम लोग क्लिक करते हैं। ये मेरे सामने एक आर्टिकल है। तो दोस्तों हम क्या करते हैं, यहाँ से जो हमें इन्फॉर्मेशन चाहिए, आपको तो पूरी स्क्रिप्ट चाहिए तो आप पूरा कॉपी कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इतना कॉपी कर लेता हूँ। इसको लाकर हम लोग इलेवन लैब्स में यहाँ पर हम लोग इसको पेस्ट कर देते हैं। ये आ गया। अब ये मेरा पेड वर्जन है, आ, मैंने इसको सब्सक्राइब किया हुआ है। आपके पास शुरुआत में कुछ वर्ड्स आपको मिलेंगे, कुछ कोटा आपको मिलेगा जिससे आप उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। बहरहाल मैं, मैं ये कहूँगा कि अगर आप अच्छा काम करना चाहते हैं, अगर आप कंटिन्यू करना चाहते हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, अच्छा है। तो यहाँ पर हम लोग जो भी हमें यहाँ से हम लोग चेंज कर सकते हैं। चलिए मैं ये कर लेता हूँ, उसके बाद हम लोग इसको जनरेट करते हैं। थोड़ा सा वक्त लगेगा और ये आपके सामने एक आवाज़, वॉइस एक जनरेट हो जाएगी।
पिटबुल। इस लिस्ट में सबसे ऊपर इसी कुत्ते की ब्रीड का नाम आता है।
यहाँ पर आप देखेंगे कि ये वॉइस हमारे सामने आ गई है इस स्क्रिप्ट से। अब हम इसको क्या करेंगे, हमें क्या करना है कि यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन आपने देखा कि यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन थी जिस आर्टिकल से मैं इसको लेकर आया हूँ, उससे ऊपर भी कुछ आर्टिकल लिखा हुआ है। मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ से एक पैराग्राफ मैं खुद खड़ा होकर रिकॉर्ड कर सकता हूँ। बहुत सारे प्रॉम्प्टर आते हैं, अगर आप शुरू में फ़ोन से रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो फ़ोन में भी बहुत सारे एप्लीकेशन है, प्ले स्टोर पर आप जाएंगे, प्रॉम्प्टर होता है, आप उसको डाउनलोड कर लेंगे तो कैमरा भी चलता रहेगा और साथ ही साथ आप उसको देखते भी रहेंगे। इसको आप रिकॉर्ड करेंगे। अब यहाँ से जितने भी ये ब्रीड्स हैं डिस्क्राइब किया गया है, एक पैराग्राफ मैंने किया, उसके बाद मेरा काम ख़त्म। उसके बाद एआई आएगा और वो सारा जो भी वॉइस ओवर है वो एआई से आप कर सकते हैं। यहाँ पर ये हो गया। अब मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ, ये जो आवाज़ मेरे पास है। अब देखिए बहुत सारे चैनल्स पे मैं एआई यूज़ कर रहा हूँ, मोनेटाइज भी हैं, पर जैसा मैंने आपको बताया बिल्कुल उसी तरीके से अगर आप शुरू में शॉर्टकट चाहते हैं तो वो शॉर्टकट आपको नहीं मिलेगा। ये मैं आपको आ, पूरे वादे के साथ कह सकता हूँ। अगर आपको चैनल मोनेटाइज करना है तो आपको अपनी मेहनत करनी पड़ेगी। तो इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। आ, पहली चीज़ ये है कि एआई का अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो आपको उसी तरीके से करना होगा जैसे न्यूज़ चैनल्स में किया किया जाता था, जब एंकर थोड़ा सा वॉइस ओवर खुद करता था सामने आकर, उसके बाद जो वॉइस ओवर आर्टिस्ट वाला जो पार्ट होता था वो आप एआई के थ्रू करा सकते हैं। हंड्रेड परसेंट चैनल मोनेटाइज होगा। अब यहाँ पर मैं आपको दूसरी चीज़ क्या बता रहा था कि देखिए अगर आप कम समय में चीज़ें करना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा स्मार्ट होना पड़ेगा। चीज़ों को यहाँ पर एक ये कंटेंट है, आपने इसको डाउनलोड किया, इसमें जो भी स्क्रिप्ट है आपने उसको कॉपी किया, इलेवन लैब्स पे जाके आपने उसको वॉइस ओवर कराया एआई से। उसके बाद आपने ये जो ग्राफिक्स है इसका यूज़ करके थोड़ा सा खुद वॉइस ओवर किया शुरू में, उसके बाद आपका एआई ने किया, आपका कंटेंट रेडी हो जाएगा। मुझे नहीं लगता कि इसमें बहुत ज़्यादा आपको समय लगेगा। देखिए साथियों, एक बात मैं बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूँ, अगर आप YouTube पर आना चाहते हैं और आप कामयाब होना चाहते हैं तो आप मेहनत क्यों नहीं करते हैं। मेरे पास बहुत सारे इंस्टाग्राम पे मैसेजेस आते हैं, डीएम मुझे लोग करते हैं, आ, वो कहते हैं कि सर हमारा जो शुरू में कुछ वीडियोस हमारी वायरल हुई, आप देखेंगे एक एक मिलियन चीज़ें हुई हैं उनके पास, एक एक मिलियन व्यूज़ आए हैं। उसके बाद एक दो वीडियो उनकी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई और उन्होंने वो चैनल छोड़ दिया। तो इस तरीके से मत कीजिए, अगर आपको चलना है तो एक कंसिस्टेंसी के साथ आप चीज़ें करते रहिए, अच्छे रिजल्ट आएंगे। यहाँ पर एआई को किस तरीके से यूज़ करना है, मैंने थोड़ा सा सतही इन्फॉर्मेशन आपको दी। आ, बहुत सारे मिसकंसेप्शंस हैं जिसको मैं धीरे धीरे क्लियर कर दूंगा एआई को लेकर। एआई को ग्राफिक्स में कैसे हम लोग यूज़ करते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे। फिलहाल एआई वॉइस को कैसे हम यूज़ कर सकते हैं आपने समझा होगा। तो मेरे प्यारे साथियों, ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ मुझे कमेंट बॉक्स में भी बताइएगा क्या आप ये सीरीज़ फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, आ, या फिर कुछ अभी आप सोच रहे हैं। मैं ये कहूँगा कि आप शुरू कीजिए, क्योंकि आ, आप शुरू करेंगे तो कोई ज़रूरी नहीं है कि जैसा मैंने चीज़ें बताई हैं आपको उतनी जल्दी चीज़ें मिल जाएंगी। हो सकता है बहुत जल्दी मिल जाए, थोड़ा सा वक्त लगे, लेकिन एक चीज़ जो मुझे लगता है कि कांस्टेंट रहेगी, जो ज़रूर होगी, वो होगी आ, सफलता। अगर आप लगातार मेहनत करते हैं तो आपको वो चीज़ ज़रूर मिलेगी। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगेगी। एआई से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन मैंने आज दी अच्छी लगी होगी। अगली वीडियो में ज़रूर मिलते हैं, जल्दी मिलते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।